गुरुवार को केंद्र सरकार द्वारा स्वच्छता सर्वेक्षण 2023 को लेकर परिणाम जारी कर दिए गए, जहां लगातार सातवीं बार इंदौर ने बाजी मारी है। वहीं नागपुर 27वें नंबर से अब सीधे जाकर छियासीवें पायदान पर पहुंच गया है, जिसे लेकर शहर प्रशासन को काफी आलोचना का सामना करना पड़ रहा है। साल 2022 की बात करें तो नागपुर स्वच्छता सर्वेक्षण में पूरे देश में 27वें स्थान पर था, जिसे एक संतोषजनक स्थिति कहा जा सकता था। हालांकि अब नागपुर 27 से सीधे छियासीवें नंबर पर जाने से लोग प्रशासन को ताने मार रहे हैं। आम जनता का कहना है कि राजनेता अपनी राजनीति में कुछ इस कदर व्यस्त हो गए थे कि राज्य की उपराजधानी पर किसी का ध्यान तक नहीं गया और यही कारण है कि आज नागपुर की रैंकिंग पिछड़ी है।
बॉस ने मीटिंग बुलाई।
बार बार उठो बैठो।
तकलीफ उठने बैठने की नहीं, तकलीफ बवासीर की है। बवासीर, फिशर, भगंदर, पाइलोनियल साइंस का आयुर्वेद तथा आधुनिक लेजर से उपचार। कॉल या विजिट करें www.pilesfistulacure.com।